नमस्कार दोस्तों दोस्तों एलर्जिक राइनाइटिस, मौसम में बदलाव, दवा या नेज़ल पैसेज में इरिटेशन होना नाक में जलन का कारण बन सकती है और इससे नाक की आंतरिक लाइनिंग सेंसिटिव होकर इरिटेट होने लगती है और ऐसे में हाइड्रेटिंग नेज़ल स्प्रे और नेज़ल सेलाइन स्प्रे को नाक में जलन के इलाज के तौर पर प्रयोग किया जा सकता है। तो आइए आज इस वीडियो में हम जानेंगे नाक में होने वाली जलन के कारण और इलाज के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि नाक में जलन क्यों होती है, इसके पीछे क्या कारण है। तो दोस्तों इन्फेक्शन, एलर्जी, डस्ट से नाक की लाइनिंग में आई सूजन के कारण नाक के अंदर जलन हो सकती है और इस समस्या से निपटने के लिए एंटीहिस्टामाइन स्प्रे या फिर एंटीबायोटिक्स का प्रयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों सबसे पहला कारण है मौसम बदलना। मौसम बदलने के साथ नाक में जलन बढ़ सकती है और आमतौर पर मौसम के बदलाव के साथ ही हवा जो है वो ड्राई हो जाती है और इस ड्राइनेस से शरीर के अंदर की नमी बाष्पित हो जाती है और इससे नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन से भी मॉइस्चर खत्म हो जाता है और इस ड्राइनेस के कारण कई बार नाक से खून आ सकता है। उसके बाद दोस्तों दूसरा कारण है एलर्जिक राइनाइटिस। एलर्जिक राइनाइटिस के दौरान वातावरण में मौजूद प्रदूषण और अन्य एलर्जन के कारण नाक में खुजली और जलन होती है और इससे छींकें आने लगती है। मौसम बदलने के समय ये लक्षण बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। खांसी और गले में दर्द भी इस स्थिति का संकेत है। उसके बाद दोस्तों जो कारण है वो है नेज़ल इन्फेक्शन। साइनसाइटिस जैसे नेज़ल इन्फेक्शन से भी नाक में जलन महसूस होती है और इस तरह के इन्फेक्शन से इसमें म्यूकस जो है वो नाक के खुले छिद्रों में फंस जाता है और इस फंसे हुए म्यूकस में बैक्टीरिया पनप सकते हैं और इनसे इन्फेक्शन हो सकता है, जिससे कि दर्द और साइनस का प्रेशर भी महसूस हो सकता है। उसके बाद दोस्तों जो कारण है वो है दवाइयों का सेवन। एंटीहिस्टामाइन और डीकंजेस्टेंट जैसी दवाएं नाक में जलन और खुजली को ठीक कर सकती है। वहीं इन दवाओं के अधिक प्रयोग से नाक में सूखापन बढ़ सकता है, जिससे कि स्थिति और भी गंभीर हो सकती है। और उसके बाद जो कारण है वो है धुआं और प्रदूषण। सांस लेते समय धुआं और हवा में मौजूद टॉक्सिन शरीर के अंदर पहुंच सकते हैं। केमिकल और प्रदूषण के कारण राइनाइटिस और नाक में जलन होने जैसी स्थिति हो सकती है। तंबाकू का धुआं, industry chemical, chlorine, hydrogen chloride और अमोनिया जैसी गैस और धूल मिट्टी नाक में खुजली और संवेदनशीलता को बढ़ा सकती है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि नाक में जलन का इलाज क्या होता है। तो दोस्तों डॉक्टर की सलाह पर कुछ दवाओं के इस्तेमाल और काम की बातों को ध्यान में रखकर इस समस्या से न सिर्फ बचा जा सकता है, बल्कि अगर किसी को ये समस्या है तो उसे आराम मिल सकता है। तो सबसे पहले ये है कि बदलते मौसम में आप ध्यान रखें। इस स्थिति में घर में मॉइस्चर बनाए रखने के लिए ह्यूमिडिफायर का प्रयोग किया जा सकता है। जलन ठीक करने के लिए हाइड्रेटिंग नेज़ल स्प्रे का प्रयोग करना भी फ़ायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों एलर्जिक राइनाइटिस है तो उसका इलाज करें। एलर्जिक राइनाइटिस से बचने के लिए एलर्जन से बचाव जरूरी है और ऐसे में खिड़कियां बंद कर एसी का प्रयोग कर सकते हैं। नाक से खून आने की स्थिति में गर्म पानी से नाक को धोने से आराम मिल सकता है और साथ ही स्थिति में नेज़ल एंटीहिस्टामाइन स्प्रे का प्रयोग करना फ़ायदेमंद है। डीकंजेस्टेंट और नेज़ल सेलाइन स्प्रे भी प्रयोग किए जा सकते हैं।
साथ ही साथ दोस्तों, नेज़ल इन्फेक्शन से बचाव करें। इस प्रकार के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक्स का प्रयोग किया जा सकता है। डॉक्टर मरीज़ की अवस्था को देखते हुए विभिन्न तरह के एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं। ध्यान रहे कि इनका इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर के निर्देश के अनुसार ही करना है। साथ ही साथ दोस्तों, दवाइयों का सेवन कम करें। एंटीहिस्टामाइन और डीकंजेस्टेंट जैसी दवाएं डॉक्टर की सलाह से और जितने समय के लिए कहा गया है तभी तक करना चाहिए। इन्हें ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करना समस्या का कारण बन सकता है। और साथ ही साथ धुएं और प्रदूषण से दूरी बनाए रखें। बेहतर यही होगा कि ऐसी किसी भी जगह पर जाने से बचें जहां पर धूल मिट्टी उड़ रही हो या फिर धुआं फैला हुआ हो। अगर जाना भी पड़े तो मास्क या कपड़े से मुंह और नाक को अच्छे से ढक लेने से इन्फेक्शन से बचा जा सकता है। तो दोस्तों, धूल के कण, पॉलन और मौसम में बदलाव के कारण नाक के अंदरूनी हिस्से में इरिटेशन हो सकती है और इससे नाक में जलन होती है। एंटीहिस्टामाइन और डीकंजेस्टेंट जैसी दवाएं और अन्य उपाय अपनाने से ये समस्या कुछ कम हो सकती है। और साथ ही ध्यान रहे कि किसी भी तरह की दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.